आज Ludhiana Mandi में डायमंड आलू का क्या भाव रहा? नमस्कार किसान भाइयों, मैं Raju भैया आज के इस वीडियो में सभी किसान भाइयों का स्वागत करता हूं। किसान भाइयों, आज तारीख हो चुका है 6 August 2024, दिन हो चुका है मंगलवार। आज हम जानेंगे इस चैनल के माध्यम से, इस वीडियो के माध्यम से, आज पंजाब लुधियाना की मंडी में डायमंड आलू, लाल आलू, पुखराज आलू और जितने भी आलू आ रहे हैं सभी का आलू क्या भाव है, क्या कुछ बाजार है, क्या कुछ बिक्री है। तो मेरे प्यारे प्यारे किसान भाइयों, चैनल पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें। चलो अब जान लेते हैं Ludhiana Mandi में आलू का क्या भाव रहा। डायमंड आलू की बात करें, अगर डायमंड आलू की बात करें, डायमंड आलू जो गुल्ला आलू है, अगर गुल्ला आलू की बात करें, जो गुल्ला आलू का भाव बिका है नीचे 800 से लेकर ऊपर 900 के भाव में गुल्ला आलू बिका है। जो डायमंड आलू का छोटा भाई है, मीडियम दाना बोलते हैं उसको, उसका भाव ए रहा। और आलू का जो बढ़िया आलू है, जो मोटा है, मीडियम दाना है, मध्यम दाना है, दो क्वालिटी मोटा आ रहा है। अगर मैं उसकी बात करूं डायमंड आलू की, तो 1000 से लेकर साढ़े दस सौ, ग्यारह सौ के भाव में आलू, डायमंड आलू का होलसेल भाव रहा है। तो मेरे प्यारे प्यारे किसान भाइयों, आपने इस वीडियो में देखा डायमंड आलू का क्या भाव रहा। अगर मैं रिटेल बात करूं, रिटेल भाव में जो बिक रहा है 5 किलो, 10 किलो, 20 किलो, जो हमारे भाई मंडी में आके अपने घर के लिए या छोटे-छोटे दुकानदार जो हैं वो बोरी नहीं लेते हैं, 10-20 किलो, 30 किलो खुला आलू ले जाते हैं। और उसका भाव बताऊं तो 24 से लेकर 26 रुपये किलो का उसका रिटेल भाव आलू का रहा है। तो आपने देखा, रिटेल भाव देखा और डायमंड का होलसेल भाव देखा, तो दोनों का भाव आज Ludhiana Mandi में ये रहा। लाल आलू की बात करें, लाल आलू जो अच्छी क्वालिटी का, बढ़िया क्वालिटी का आलू है, अगर मैं उसकी बात करूं तो वो आलू 1000 से लेकर 1100 के भाव में अच्छी क्वालिटी का आलू बिका है। अगर मैं लाल आलू का जो मीडियम दाना है या लाल आलू बोलते हैं आप लाल आलू को, अगर ये लाल आलू की बात करें, जो मीडियम दाना, उसका भी भाव 8 से लेकर 900, सात दस सौ के भाव में मीडियम दाना वाला आलू बिका है। यानी कि आलू के भाव में अच्छी बिक्री है, अच्छी व्यापार है। और आलू का भाव जो हमारे किसान भाई कई बोल रहे हैं टूटेगा, तो आलू का भाव नहीं टूटेगा, आलू का भाव अभी और चढ़ेगा और आने वाले 1-2 महीने में आलू के भाव में अच्छी बिक्री और अच्छी आमदन होने वाली है। तो मेरे प्यारे प्यारे किसान भाइयों, आप कहाँ से हैं, किस जगह से हैं, किस एरिया से हैं, किस कस्बे से हैं, आप कमेंट किया करो। कमेंट के माध्यम से मुझे पता लगता है कि आप हमारा वीडियो कहाँ देख रहे हो, कहाँ कहाँ जा रहा है। तो इससे हमें उत्साह मिलता है, एनर्जी मिलती है और आगे से आगे काम करने का मुझे हौसला में प्रदान होता है। तो मेरे प्यारे प्यारे किसान भाइयों, इसी तरह सपोर्ट आशीर्वाद बनाए रहना।
और जो सिंपल आलू है, जो खाने में मीठा होता है और जो आलू का धूप लग जाए तो पटाखा मर जाता है, अगर मैं उसकी बात करूँ तो वो आलू भी नौ से लेकर हज़ार रुपये के भाव में वो आलू बिका है, जो उसको शुगर फ्री नहीं बोलते हैं। पंजाब Ludhiana Mandi में जो डायमंड आलू है, और डायमंड आलू को अगर यहाँ से बाहर निकलता है, पंजाब स्टेट से अगर बाहर दूसरे स्टेट में जाता है तो उसको शुगर फ्री नाम से पहचाना जाता है। और पंजाब के पूरे कस्बे में, पूरे इलाके में, पूरे शहर में जितने भी पंजाब के स्टेट हैं, जितने भी पंजाब का पूरा एरिया है, सभी पंजाब में डायमंड आलू के नाम से फेमस है और पूरे पंजाब में डायमंड आलू सबसे ज़्यादा बिकता है। इसके अलावा कोई आलू इसके सामने नहीं टिकता है। यानी कि डायमंड आलू का बोलबाला ज़्यादा है पंजाब में और डायमंड आलू के नाम से मशहूर है। डायमंड आलू की बिक्री अच्छी है, डायमंड आलू खाने का स्वाद बढ़िया है, इस वजह से पंजाब में डायमंड आलू ज़्यादा बिकता है। और कहीं कहीं ऐसा स्टेट है पंजाब के अलग राज्य में जहाँ लाल आलू भी थोड़ा बहुत बिक जाता है, लेकिन पंजाब में ज़्यादा आलू सफ़ेद डायमंड बिकता है। दिल्ली के बाद दिल्ली में भी लाल आलू बिकता है, यूपी में भी लाल आलू बिकता है, तो वहाँ सफ़ेद कम बिकता है, लेकिन लाल आलू की मांग दिल्ली और यूपी में सबसे ज़्यादा है। तो यानी आलू के भाव में अच्छी खबर इस चैनल के माध्यम से आप लोगों को मिलता है। मेरा एक ही सपना है, मेरा एक ही सोच है, मेरा वीडियो बनाने का एक ही मकसद है कि हमारे किसान भाइयों को इसका भाव रोज़ का रोज़ मिलता रहे, चैनल के माध्यम से रोज़ जानकारी मिलती रहे और हमारे किसान भाइयों का जो उत्साह बढ़ता रहे और आगे से आगे काम करने को उनको एनर्जी मिलती रहे। और मंडियों में जो आवत आलूओं की आवत को कम कम मात्रा में जाएँ, आवत जो अराइवल है कम करें। कम अराइवल जाने से, आने से आलू का भाव अच्छा बैलेंस बना रहेगा, अच्छा भाव टिका रहेगा और अच्छे आमदनी आपको मिलेगी। और जितने भी हमारे आलू के व्यापारी हैं, किसान भाई हैं, उनको भी इसका फ़ायदा होगा अगर अराइवल को कम करेंगे। फ़िलहाल हमारे किसान भाई जो डर रहे हैं कि आलू का जो अभी डैमेज आलू है, जो आलू रखने में, खाने में ठीक नहीं है, वो कहीं जाके हमें नुकसान न पहुंचाए, इसलिए जो छोटे व्यापारी हैं डर गए हैं। डर की वजह से सोचते हैं चलो जो भाव मिल रहा है ग्यारह बारह सौ मिल रहा है, आलू का जो हमारा पाँच छः सौ में रखा गया हुआ है डबल हो गया है, कब टेबल होगा कोई पता नहीं, इसे डबल होता है डबल ही निकाल लो। तो वो सोच रहे हैं कि जो मिलता है ले लो और लेके निकल जाओ, लेकिन निकलने की बात नहीं है। जो हमारे बड़े बड़े किसान भाई हैं, बड़े बड़े व्यापारी हैं, जिन्होंने हज़ारों कई हज़ारों में आलू का व्यापार करते हैं, कट्टों का, बोरियों का, वो तो निकलने वाले नहीं हैं। उनको मैं एक ही सलाह दूंगा, एक ही मेरे चैनल से, चैनल के माध्यम से उनको एक ही सलाह उन, उनको लिए कि समय समय पे आप आलू का लाभ लेते रहें, समय समय पे बेचते रहें। पाँच सौ बिके, हज़ार बिके, पंद्रह सौ बिके, दो हज़ार बिके, सबका लाभ लेते रहें। समय समय पे आलू बेचेंगे तो आपको ज़्यादा और मुनाफा होने वाला है, क्योंकि आपका बहुत सारा आलू पड़ा है तो आपको समय समय से आलू निकालने में आपको आसानी रहेगी। बाद में क्या होगा क्या नहीं होगा कोई पता नहीं है। और तेज़ी मंदी लाना ऊपर वाले के हाथ में, हमारे हाथ में और आपके हाथ में नहीं होगा। जब वो चाहेगा तेज़ी आएगा, जब वो चाहेगा।